ग्यान कोई याद करने की नहीं, अपे तु समझने की बात है, जिसका सफल होना केवल इस बात पर निर्भर करता है, कि वो ग्यान हमारे दिल में समाया या सिर्फ दिमाग तक ही रह गया. क्योंकि जब ग्यान दिल में जाता है, तो वो अपना कारे करता है, तो बस यही चेकिंग होती है कि ग्यान गया कहाँ, क्योंकि अगर दिल में जाएगा ग्यान, तो उस आत्मा का उस पर वर्क स्टार्ट हो जाएगा, उसे पता चलने लग जाएगा कि मैं बदल रहा हूँ, कि मेरे अंदर, मेरे जीवन में इस ग्यान से सकारात्मक परिवर्तन हो रहा है. जब दिल में जाएगा ग्यान, तो हमारा खुद पर अटेंशन रहेगा, दूसरे की तरफ ध्यान देना बंद कर देंगे हम, कि कोई क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, दिल का ग्यान खुद को परिवर्तन करने के लिए होता है, और दिमाग का ग्यान वो दूसरों से चाहता है, हर्थात वो चाहिए चाहिए करता है, हर्थात के इसको ऐसा बनना चाहिए, इसको ऐसा करना चाहिए, कि ऐसा ग्यान सुनकर भी इसने क्या किया, इसने कुछ किया तो है नहीं, पर जो दिल वाला होता है वो खुद बदल कर दूसरों में बदलाव लाने के लिए प्रेड़ना श्त्रोध बनता है कि उसको देख कर दूसरे भी बदलते हैं When we change, the world changes Just a click for a peaceful life